Hello aspirants, welcome to the Upsc Analyzer. Today we will discuss newspaper analysis dated 17th of February 2023. First news है snubbed on video Iran foreign minister scraps visit. तो ये किस लिए आने वाले थे? ये रायसीना डायलॉग के लिए आने वाले थे। रायसीना डायलॉग क्या है? तो ये एक थिंक टैंक इवेंट है जिसको कि ऑर्गेनाइज कराया जाता है by ORF, Observer Research Foundation, in partnership with Ministry of External Affairs. तो ये एक फ्लैगशिप थिंक टैंक इवेंट है जिसको कि ऑर्गेनाइज कराया जाता है by the ORF in partnership with the MEA. तो मार्च थ्री फोर को ये डायलॉग होने वाला था, आज ही मार्च थ्री फोर को ये डायलॉग होगा। तो उससे पहले एक प्रमोशनल वीडियो रिलीज़ की जाती है। तो प्रमोशनल वीडियो में दो सेकंड का एक शॉट था जिसमें ये दिखाया गया कि जो ईरानियन महिला है ये अपने हेयर को कट कर रही है। एंड इस इमेज को यहाँ पर जुक्स्टापोज कर दिया था जो ईरान के प्रेसिडेंट है इब्राहिम राइसी। तो ये बात ईरान को पसंद नहीं आई। ईरान ने ओआरएफ से कहा कि आप इस शॉट को हटा दो। ओआरएफ ने इसको हटाने से मना कर दिया। A blink and miss two second shot of Iranian women cutting their hair in protest juxtaposed with an image of Iranian President Ibrahim Raisi has upset Tehran, forcing their foreign minister कि ये विजिट नहीं करने वाले हैं इंडिया को नेक्स्ट मंथ। क्यों विजिट करने वाले थे? रायसीना डायलॉग के लिए। The Raisina Dialogue is the flagship think tank event organized by the Observer Research Foundation in partnership with the Ministry of External Affairs. तो रायसीना डायलॉग इंपॉर्टेंट है, ये नहीं आ रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। कहीं अगर आप इंडिया ईरान रिलेशंस के बारे में लिख रहे हो तो ये पॉइंट ज़रूर मेंशन कर सकते हो। A promotional video of the Raisina Dialogue was put out about a month ago, announcing the 2023 edition of the event. In the clip, just under 2 minutes, a 2-second shot of Iranian women cutting their hair in protest is shown along with an image of the Iranian president. तो जब ईरान में हिजाब प्रोटेस्ट हो रहा था तब हमने डिस्कस किया था कि बेसिकली एक 22 साल की महिला थी जिसका नाम महसा अमीनी था, and according to the morality police of Iran उसने अपने हेड स्कार्फ को सही से वेयर नहीं कर रखा था, जिसकी वजह से उसको यहाँ पर अरेस्ट कर लिया जाता है और उसकी यहाँ पर डेथ हो जाती है, कस्टोडियल डेथ हो जाती है। फिर उसके बाद हमें ईरान में बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट देखने को मिलते हैं। Upset at the turn of events, the Iranian government has informed the organisers कि मिनिस्टर यहाँ पर ट्रैवल नहीं कर पाएंगे for the Raisina Dialogue. Iran has witnessed protests since September last year after 22-year-old Mahsa Amini was taken into custody by Iran's morality police for wearing what authorities called कि आपने यहाँ पर अपने हेड स्कार्फ को इनअप्रोप्रिएट तरीके से वेयर कर रखा है। उनको यहाँ पर डिटेन कर लिया जाता है एंड बाद में उनकी डेथ हो जाती है और ये कहा जा रहा है कि कस्टोडियल वायलेंस की वजह से इस महिला की यहाँ पर जान गई थी। Significantly New Delhi has not commented on the protest since they erupted. तो इंडिया ने कुछ भी कमेंट नहीं किया। Last November, India abstained on a resolution adopted by the UNHRC to set up a fact-finding mission, जो कि ये देखेगा कि जो प्रोटेस्टर्स हैं क्या ईरान ह्यूमन राइट वायलेशंस कर रहा है प्रोटेस्टर्स के साथ? To set up a fact-finding mission into alleged human rights violations in Iran committed on the protesters in the country by state authorities. India ने इस रेजोल्यूशन पर अब्सटेन किया था, लेकिन ये रेजोल्यूशन यहाँ पर पास हो गया था क्योंकि 25 मेंबर्स ने यहाँ पर फेवर में वोट किया था। But the resolution at the UNHRC was passed with 25 votes in favor, 7 against and 16 abstentions at a special session of the 47-member human rights body. India और ईरान के रिलेशंस अगर हम देखें तो बहुत अप एंड डाउन रही है। ईरान के साथ हमारा ट्रेड भी नेग्लिजिबल हो गया है। उसका रीज़न क्या था? ईरान से हम क्रूड ऑयल इंपोर्ट करते थे, लेकिन यूएसए ने ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए थे, जिसकी वजह से हमने यहाँ पर ट्रेड बंद कर दिया था। तो India had stopped oil imports from Iran over the threat of sanctions during the Trump administration and imports उसके बाद अभी तक पिकअप नहीं हो पाए हैं। While both share concerns on Taliban ruled Afghanistan, India has been working on developing the Chabahar project. तो चाबहार पोर्ट प्रोजेक्ट ये आपको पता होना चाहिए, जिसकी वजह से जो कनेक्टिविटी है to Afghanistan and Central Asia ये यहाँ पर बढ़ जाएगी। नेक्स्ट है government ends age 65 cap for receiving organ from dead donor eases rules. तो पहले रूल ये था कि कोई अगर यहाँ पर 65 ईयर से ज़्यादा एज का है तो वो किसी डेड डोनर से ऑर्गन नहीं ले सकता था, ठीक है। अब इस रूल को यहाँ पर चेंज किया जाएगा। जो यहाँ पर लाइव डोनर है उससे ऑर्गन ले सकता है वो, लेकिन डेड डोनर से नहीं ले सकता है। The Union Health Ministry has done away with the age cap of 65 years for receiving an organ from a dead donor. अब ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। डेटा हमें ये सजेस्ट करता है over 40% of those in need of kidney transplants worldwide, इनकी यहाँ पर एज 65 से ज़्यादा ही है। बेसिकली गवर्नमेंट का ये मानना था कि 65 साल के लोग अगर हम देखें तो काफ़ी ज़िंदगी अपनी जी चुके हैं, तो जो यहाँ पर कम एज के लोग हैं उनको ज़्यादा प्रेफरेंस मिलनी चाहिए क्योंकि उनके सामने बहुत ज़्यादा ज़िंदगी पड़ी हुई है। ये यहाँ पर गवर्नमेंट का रीज़न हो सकता है। Official said Thursday that while preference will still be given to younger recipients, those above the age of 65, इनको पूरी तरीके से बार नहीं किया जाएगा, ये भी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। Although there was no age cap for living donor transplants where family members donate organs like kidneys and livers, people over the age of 65 years ये dead donor से नहीं ले सकते थे। Could not register to receive organs from deceased donors as per guidelines of NOTTO, National Organ and Tissue Transplant Organization. India conducts the third highest number of transplants in the world every year. An estimated 1.5 to 2 lakh people need a kidney transplant. लेकिन कितनों का हो पाता है? 10,000 के लगभग। Only around 10,000 got one in 2022. Of the 80,000 people who required a liver transplant, less than 3,000 का यहाँ पर हो पाता है। अब हम चलते हैं आगे।
TMC to bring motions for religion tag to Sari Sarna. तो सरना क्या है और यहाँ पर डिमांड होती है कि इसको यहाँ पर रिकॉग्नाइज करने की ज़रूरत है। Followers of Sarna faith regard themselves as belonging to a distinct religious group and ये यहाँ पर नेचर वर्शिपर्स हैं। The holy grail of the Sarna faith is जल, जंगल, ज़मीन and its followers pray to the trees and hills and ये बिलीव करते हैं कि फॉरेस्ट एरियाज को प्रोटेक्ट किया जाए। Believers of Sarna faith do not practice idol worship, ना कि ये अडहेयर करते हैं to the concept of वर्ण सिस्टम, हेवन हेल, ये इनके साथ अडहेयर नहीं करते हैं, ये इन कॉन्सेप्ट्स को नहीं मानते हैं। They have been demanding a distinct Sarna religious code for tribals and have written to President Draupadi Murmu and Prime Minister Narendra Modi among others. Government making effort to go to places जिनको रिमोट कंसिडर किया जाता था। यहाँ पर पीएम विकास की बात की गई है। पीएम विकास क्या है? प्रधानमंत्री विश्वकर्मा कौशल सम्मान। तो जो ट्रेडिशनल क्राफ्ट्समैन है उनको स्किल डेवलपमेंट तो दिया ही जाएगा, उसके साथ साथ उनको इकोनॉमिक असिस्टेंस भी प्रोवाइड की जाएगी। तो PM also spoke of the Pradhan Mantri Vishwakarma Kaushal Samman which he said has been introduced for economic assistance to traditional craftsman besides skill development. Fodder inflation rising, no likely dip in milk prices. तो फॉडर इन्फ्लेशन यहाँ पर राइज हो रहा है, तो ऐसे में तो मिल्क प्राइस और ज़्यादा इंक्रीज होगा, ये यहाँ पर बताया गया है। Legal system should move away from old boys club. तो ज़्यादा डाइवर्सिटी की ज़रूरत है, इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करने की ज़रूरत है मेन, विमेन एंड देम को। Courts must ensure that when the state as the largest litigant enters upon arbitration, तो यहाँ पर फॉलो करने की ज़रूरत है लॉ को। The CJI also noted that stakeholders must work together to ensure that arbitration as a dispute resolution mechanism does not remain the choice for only parties जिनके large commercial ventures हैं। तो इंडिया को एक इंटरनेशनल हब बनाना चाहते हैं आर्बिट्रेशन का। तो आर्बिट्रेशन का इंटरनेशनल हब हम कैसे बन सकते हैं? आर्बिट्रेशन होता क्या है? तो बेसिकली आर्बिट्रेशन का मतलब होता है ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजॉल्यूशन, कि जो डिस्प्यूट्स हैं उनको सेटल किया जाए जुडिशरी कोर्ट से बाहर, कि जुडिशरी कोर्ट से बाहर यहाँ पर जो डिस्प्यूट है उसको यहाँ पर सेटल किया जाए एंड यहाँ पर कोई इम्पार्शियल थर्ड पार्टी होगी। अगर हम देखें फॉर एग्जांपल कोई डिस्प्यूट होता है जिसमें फॉरेन कंपनी होती है वर्सेस कोई इंडियन कंपनी होती है, तो ये अप्रोच किसको करते हैं? ये आर्बिट्रेशन सेंटर्स जो सिंगापुर में है, नीदरलैंड्स में है, उसको अप्रोच करते हैं। तो इंडिया में ही क्यों ना हम एक इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर बनाएं, इंडिया को ही क्यों ना हम एक आर्बिट्रेशन हब बनाएं। The CJI also noted that stakeholders must work together to ensure that arbitration as a dispute resolution mechanism does not remain the choice for only parties with large commercial ventures, and ये फैसिलिटी एक्सटेंड की जाए to smaller businesses and individuals as well. CJI ने एनकरेज किया है the Delhi International Arbitration Centre to adopt a protocol on virtual hearings tailored to the Indian context. अब हम चलते हैं आगे।
40 kilometre in 30 minutes. तो ड्रोन का यूज़ कहाँ किया जा सकता है? एक आपको यूज़ यहाँ मिला कि ड्रग डिलीवरी के लिए ड्रोन का यूज़ किया जा सकता है। टीबी ड्रग्स को डिलीवर किया जा रहा है, अभी ये पायलट प्रोजेक्ट है। 12 cheetahs arrive from South Africa tomorrow. तो नामीबिया से 8 चीता आए थे, वो हमने डिस्कस किया। अभी साउथ अफ्रीका से 12 चीता आ रहे हैं। तो साउथ अफ्रीका के साथ जो एमओयू साइन हुआ है उसमें ये है कि हर साल यहाँ पर साउथ अफ्रीका 10 से 12 चीता देगा जब तक इंडिया में चीता की वायबल पॉपुलेशन ना हो जाए। तो हर साल यहाँ पर साउथ अफ्रीका 10 से 12 चीता देगा जब तक इंडिया में चीता की वायबल पॉपुलेशन ना हो जाए। The second batch of 12 cheetahs will arrive from South Africa. कहाँ पर लेकर आया जाएगा? जहाँ पर नामीबिया से लेकर आया गया था, Kuno National Park in MP on Saturday. The first batch of 8 cheetahs was brought from Namibia last year and released in the park by Prime Minister Narendra Modi. An MOU was signed between India and South Africa in January this year, sanctioning the translocation of the 12 cheetahs as well as subsequent translocations of 10 to 12 cheetahs, जो कि हर साल इंडिया में आएंगे till a viable cheetah population is established in the country. बोमा क्या होता है? बोमा होता है क्वारंटाइन एनक्लोजर्स। नेक्स्ट यहाँ पर करंट अकाउंट डेफिसिट के बारे में बताया गया है। तो ये यहाँ पर योर मनी के बारे में है, ये हम डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन करंट अकाउंट डेफिसिट ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए। करंट अकाउंट डेफिसिट इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि value of goods and services जो कि कंट्री इंपोर्ट कर रहा है ये ज़्यादा है अगर हम कंपेयर करें कि कंट्री यहाँ पर value of the goods and services जो कि कंट्री यहाँ पर एक्सपोर्ट कर रहा है। इसको ही कहते हैं current account deficit. Current account deficit and fiscal deficit, इन दोनों को कहा जाता है ट्विन डेफिसिट। तो कहीं अगर ये क्वेश्चन है कि ट्विन डेफिसिट का क्या मीनिंग होता है, तो ये यहाँ पर रेफर करता है current account deficit and fiscal deficit को। If the current account, the country's trade and transactions with other countries shows surplus. For example, हम यहाँ पर जो गुड्स एंड सर्विसेज को एक्सपोर्ट कर रहे हैं इसकी वैल्यू ज़्यादा हो एंड जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं उसकी वैल्यू कम हो, इसका मतलब ये है कि करंट अकाउंट सरप्लस है। जो मनी है ये इंडिया में आ रहा है, मनी इनफ्लो हो रहा है, और अगर यहाँ पर मनी इनफ्लो हो रहा है, डॉलर्स आ रहा है, इसका मतलब ये है कि हमारे फॉरेक्स रिजर्व्स बूस्ट होंगे। डॉलर अगर मार्केट में ज़्यादा है एंड यहाँ पर रुपी करेंसी कम है, इसका मतलब ये है कि हमारा रुपी स्ट्रांग होगा, हमारा रुपी यहाँ पर अप्रिशिएट होगा। नेक्स्ट है 1 year of war in Ukraine. The prospects for peace keep diminishing. तो यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरी जनरल का ये कहना है कि जो पीस के प्रॉस्पेक्ट्स हैं ये यहाँ पर कम होते जा रहे हैं एंड हम एक वाइडर वॉर की तरफ बढ़ रहे हैं। And I fear it is doing so with its eyes wide open. War of attrition. तो रशिया ने क्या एक्सपेक्ट किया था? रशिया ने ये एक्सपेक्ट किया था कि रशिया यहाँ पर कीव को कैप्चर कर लेगा, वहाँ पर रिजीम चेंज कर देगा। क्या हो पाया ऐसा? तो नहीं हो पाया। The expectation that Russian President Vladimir Putin might have had of a quick operation in Ukraine that would perhaps end with a regime change in Kyiv was belied, क्योंकि यहाँ पर यूक्रेन ने फॉट बैक किया। Both sides are currently trying to wear down the other by inflicting casualties and attempting कि जो भी यहाँ पर टेरिटोरियल गेन्स और लॉस हुआ है उसको यहाँ पर रिवर्स किया जाए।
A US-led Western alliance including Germany which was reluctant at first. तो पहले यहाँ पर जर्मनी सोच रहा था हम अपने पैसिफिस्ट मोल्ड से बाहर आए नहीं आए, लेकिन बाद में जर्मनी भी यहाँ पर लेपर्ड टैंक दे रहा है। जर्मनी अपना डिफेंस बजट यहाँ पर इंक्रीज कर रहा है। Germany and the US have promised to send tanks to assist in Ukraine's war efforts. तो हमने डिस्कस किया था जर्मनी यहाँ पर लेपर्ड टैंक दे रहा है। The US has supplied its Patriot missile system. इसके अलावा यूएस ने यहाँ पर हिमार्स दिए हैं, high mobility artillery rocket system. UK ने भी मिसाइल्स एंड टैंक्स भेजे हैं। टर्की ने बैरख्तार अटैक ड्रोन दिया है। The war has transformed the trans Atlantic partnership with Europe accepting कि अमेरिका की यहाँ पर लीडरशिप है। It has also strengthened NATO. Biden administration काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है यूक्रेन को। अभी तक 50 billion dollar worth of assistance provide की जा चुकी है यूक्रेन को, helping also with military advice. इसके अलावा यहाँ पर जो यूएस है ये इंटेलिजेंस भी प्रोवाइड कर रहा है with the promise of tanks and a consideration of Ukraine's request for F sixteen. Russia को ये लग रहा है कि ये प्रॉक्सी वॉर है बीइंग फॉट बाय यूक्रेन, क्योंकि यहाँ पर यूएस और बाकी वेस्टर्न कंट्रीज यूक्रेन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। रशिया के लिए अब ये एग्जिस्टेंशियल वॉर बन चुका है। The predictions of a long drawn out conflict suggest there is a realization that Putin may still have several steps of escalation available to him. Western alliance के लिए अगर हम देखें तो क्वेश्चन ये है कि वेस्ट कब तक सपोर्ट करता रहेगा यूक्रेन को, कब तक यहाँ पर वेपन्स पहुंचाता रहेगा, कब तक यहाँ पर मिलिट्री असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा। For the Western alliance the question that is likely to come up is how long to keep supporting Ukraine and how to keep their unity intact, specially as the danger of an escalation carries the risk of drawing in the NATO. तो नेटो हो सकता है कि वॉर में यहाँ पर एंटर हो जाए, इसका रिस्क यहाँ पर है। No peace effort despite the realization of the dangers, कोई भी साइड यहाँ पर पीस की तरफ बढ़ने की कोशिश नहीं कर रही है। No serious effort has been made to bring the war to an end. अब इंडिया एंड द वॉर के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो दिल्ली ने एक बेयरली नुआंस्ड बैलेंस को यहाँ पर मेंटेन किया है। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पर रशिया को कंडेम नहीं किया। अब यूएसए हमसे ये कहता है कि आप फेंस के किसी भी साइड आओ, लेकिन हम फेंस पर ही रहेंगे। अब हो सकता है यूएसए के लिए हम फेंस हो, लेकिन ये हमारी इंडिपेंडेंट पोजीशन है, यूएसए कुछ भी कह सकता है इसको। Delhi, which has maintained a barely nuanced balance between not condemning Russia outright for the invasion and maintaining important relationships with the US and Europe, has pitted itself क्योंकि हमने strategic autonomy को डिस्प्ले किया है। On the one hand, the pressures from the US to get off the fence have grown over the past year, despite all the public expressions of understanding for the position of a partner whose role is crucial to Washington in the Contain China project. तो यूएसए के लिए इंडिया बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यूएसए को चाइना को कंटेन करना है ना, तो इंडिया ही यूएसए का एक पार्टनर है। On the other, Delhi is facing up to the inevitable economic decline of Russia. और हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि रशिया एक जूनियर पार्टनर बन जाए चाइना का, रशिया एक सैटेलाइट स्टेट बन जाए। On the other hand, Delhi is facing up to the inevitable economic decline of Russia. India needs Russia to remain an autonomous power in the Eurasian landmass. हम चाहते हैं कि रशिया एक ऑटोनॉमस पावर रहे, रशिया यहाँ पर सैटेलाइट स्टेट ना बन जाए चाइना का। And economically collapsed Russia as a Chinese satellite is the last thing जो कि हम चाहेंगे। नेक्स्ट है, how was Prabhakaran killed, the final days of the Sri Lankan civil war. अब ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन श्रीलंका में सिविल वॉर, ये बैकग्राउंड आपको ज़रूर पता होना चाहिए।
तमिल नेशनलिस्ट लीडर, तो तमिल नेशनलिस्ट लीडर ने क्लेम किया है कि प्रभाकरन अभी जिंदा है एंड ये जल्द ही जो तमिल ईलम है इसको लिबरेट कराएगा। तो Tamil nationalist leader claimed that Prabhakaran, the leader of the Sri Lankan Tamil separatist group Liberation Tigers of Tamil Eelam, was still alive and would announce his next plan to liberate Tamil Eelam very soon himself. एक बार बैकग्राउंड हम डिस्कस कर लेते हैं सिविल वॉर का। तो majority of the Sri Lankans are ethnic Sinhalese. Sinhalese के यहाँ पर कॉन्टैक्ट्स हुआ करते थे तमिल्स के साथ। मेजर माइग्रेशन होता है तमिल्स का चोला पीरियड के दौरान, जब ब्रिटिशर्स रूल करना स्टार्ट करते हैं 1815 में, तो जो अप्रॉक्सीमेट पॉपुलेशन सिन्हलीज की थी ये यहाँ पर 3 मिलियन होगी एंड जो तमिल की पॉपुलेशन थी ये अराउंड 3 लाख थी। ड्यूरिंग दिस टाइम ब्रिटिशर्स यहाँ पर बहुत सारे तमिल्स को लेकर जाते हैं coffee, tea and rubber plantation में काम करने के लिए in the island nation. Britishers educational and बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं in the northern part of the country, जहाँ पर तमिल्स मेजॉरिटी में थे। They also favour the Tamils in the civil service, और जिसकी वजह से जो सिन्हलीज लोग होते हैं उनके अंदर एक इल फीलिंग डेवलप हो जाती है। All this naturally fostered ill feeling among the Sinhalese. Sri Lanka attained independence from the British on 4th FEBRUARY 1948. After attaining independence, जो श्रीलंकन गवर्नमेंट होती है ये बहुत सारे लॉज बनाती है जो कि डिस्क्रिमिनेट करते होते हैं अगेंस्ट द तमिल्स। सिन्हलीज को यहाँ पर सोल ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया जाता है, which effectively eliminated the Tamils from government service. एक लॉ पास किया जाता है जिसमें ये कहा जाता है कि जो इंडियन तमिल्स है इनको सिटीजनशिप नहीं दी जाएगी। The Tamils started demanding equal rights in their homeland. 1972 में Sinhalese changed the country's name from Ceylon to Sri Lanka and Buddhism को नेशन का प्राइमरी रिलीजन बना दिया जाता है। The Liberation Tigers of Tamil Eelam इसको 1976 में फॉर्म किया जाता है by Prabhakaran with the intention कि होमलैंड यहाँ पर एक्वायर किया जाएगा for the Tamils in Sri Lanka in the north and east parts of the island. तो सबसे पहला चैलेंज किया था Liberation Tigers of Tamil Eelam के लिए कि इनको सोल रिप्रेजेंटेटिव बनना था श्रीलंकन तमिल्स का, ये सोल रिप्रेजेंटेटिव बन भी जाते हैं एंड ये जाफना को कैप्चर भी कर लेते हैं। When war between Sri Lankan Tamils and Sinhalese majority erupted in 1983, India यहाँ पर एक्टिव रोल लेता है। इंडो श्रीलंकन अकॉर्ड होता है 1987 में और इंडिया यहाँ पर एक पॉलिटिकल सोल्यूशन प्रोवाइड करने की बात करता है टू श्रीलंका's कॉन्फ्लिक्ट। एंड उसके बाद श्रीलंका यहाँ पर थर्टींथ अमेंडमेंट करता है। थर्टींथ अमेंडमेंट में ये कहा जाता है कि डिवॉल्यूशन ऑफ पावर किया जाएगा। Indian peacekeeping force was sent to the island in the hope of bringing about peace. IPKF was later withdrawn after 3 years amidst escalating violence. In 1987, Rajiv Gandhi यहाँ पर डिसाइड करते हैं कि राजीव गांधी यहाँ पर इंटरवीन करेंगे। इसका रीजन क्या था? Because of separatism issues in Tamil Nadu and दूसरा ये कि हम नहीं चाहते थे कि बहुत सारे रेफ्यूजीज श्रीलंका से इंडिया में आ जाएं। This move proved to be a terrible disaster. Instead of negotiating settlement between both parties, Indian troops ended up fighting the Eelam group and यहाँ पर बहुत सारे लोग शहीद हो जाते हैं। The war went on with numerous counts of atrocities and brutalities perpetrated by both sides. Civilians also suffered terribly. Lakhs of people were displaced in the protracted war. Finally, government decided, जो श्रीलंकन गवर्नमेंट ये डिसाइड करती है कि ये यहाँ पर एल टी टी के अगेंस्ट यहाँ पर एक्सट्रीम ऑफेंसिव करने वाली है। 2007 में इसको स्टार्ट किया जाता है एंड वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट 2009 में खत्म हो जाता है। तो finally the government decided to come hard on the LTTE in an extreme offensive starting in 2007, the violent conflict was ended in 2009. तो हमने बैकग्राउंड डिस्कस कर लिया कि सिविल वॉर यहाँ पर हुआ ही क्यों था। तो सिन्हलीज यहाँ पर मेजॉरिटी में थे, फिर यहाँ पर तमिल्स को लाया जाता है ब्रिटिशर्स द्वारा कॉफ़ी प्लांटेशन में काम करने के लिए, टी प्लांटेशन में काम करने के लिए। फिर ब्रिटिशर्स यहाँ पर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस बनाते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं, जो कि मेनली उस एरिया में था जहाँ पर तमिल्स मेजॉरिटी में रहते हैं, जिसकी वजह से सिन्हलीज में एक इल फीलिंग हो जाती है। फिर श्रीलंका यहाँ पर आज़ाद होता है। श्रीलंका की आज़ादी के बाद श्रीलंकन गवर्नमेंट यहाँ पर बहुत सारे लॉज पास करती है जो कि डिस्क्रिमिनेट करते होते हैं against the Tamilians. Eye on China. तो कल हमने डिस्कस किया था कि जो इंडिया है ये इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएगा। वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम के बारे में डिस्कस किया था, जिसके लिए यहाँ पर आउटले किया गया है अड़तालीस सौ करोड़ का। The government decision to allocate a substantial sum of money to improve facilities in places along the line of actual control has come none too soon. Under a Vibrant Villages program, government यहाँ पर 48 करोड़ स्पेंड करने वाली है for infrastructure development and to provide livelihood opportunities in the areas bordering China. Plan क्या है? प्लान ये है कि जो भी विलेजेस हैं बॉर्डर पर, फॉर एग्जांपल हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, इनको यहाँ पर अपग्रेड किया जाएगा। Over a third of the allocation किस पर जाएगा? रोड बिल्डिंग की जाएगी in the border areas. Tourism and sporting activities को प्लान किया गया है। A new 4.1 kilometre all weather tunnel will connect Himachal Pradesh to Ladakh and जिसकी वजह से यहाँ पर जो ट्रूप्स का मूवमेंट है ये आसान हो सकेगा, ट्रूप्स को जल्दी मोबिलाइज किया जा सकेगा। Further, the government will spend rupees 1800 crore to raise 7 new battalions of the Indo-Tibetan Border Police. That means 9,000 personnel. तो आर्मी के साथ ITBP भी यहाँ पर डिप्लॉय होते हैं, chiefly deployed along India's borders with China alongside the army. On both sides the idea is to build permanent population settlements along the border. तो चाइना भी यहाँ पर डुअल विलेजेस बना रहा था। ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था कि चाइना यहाँ पर बॉर्डर के आसपास डुअल विलेजेस बना रहा है। डुअल विलेजेस का मतलब ये है कि वहाँ पर सिविलियंस तो रह रहे हैं, लेकिन ज़रूरत पड़ेगी तो मिलिट्री पर्पज़ के लिए भी उसका यूज़ किया जाएगा। तो चाइना भी लगातार इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड कर रहा है। On both sides, the idea is to build permanent population settlements along the border to cement each side's claim to the territory under its control along the disputed sections of the LAC. China क्या करता है? चाइना बेसिकली सलामी स्लाइसिंग का यूज़ करता है। सलामी स्लाइसिंग का मतलब ये होता है कि चाइना आपको थोड़ा थोड़ा एरिया लेता है। जब थोड़ा एरिया लेता है तो आपको लगता है ठीक है कोई बात नहीं, थोड़ा एरिया की तो बात है, फिर वो और थोड़ा एरिया लेता है। तो while that may or may not be true, it is a fact that China salami slicing tactics on India claim territory have been easier, क्योंकि वहाँ पर कोई ह्यूमन सेटलमेंट है ही नहीं बॉर्डर के आसपास। तो ज़रूरी है कि वहाँ पर आप ह्यूमन सेटलमेंट्स बनाओ, वहाँ पर आप विलेजेस बनाओ, वहाँ पर आप लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करो। Residents of Ladakh border villages have long demanded कि उनको यहाँ पर बेटर फैसिलिटी चाहिए, उनको यहाँ पर फोर जी टेलीकम्युनिकेशन टावर्स चाहिए, अच्छी रोड चाहिए, schools with adequate facilities, twenty four cross seven electricity to match what they can see in plain sight in settlements across the L A C. तो बेसिकली बॉर्डर पर जो लोग रहते हैं ये नेशन की आंख और कान हैं।
It is unfortunate that the Indian state has not always taken seriously their complaints of having to surrender progressively acres of traditional grazing land in the face of the Chinese incursions into these areas. China ने अरुणाचल प्रदेश में भी इंकर्जन किया था दिसंबर में। With the People's Liberation Army deciding when and where to cause pain to India along the 3488 disputed border, Delhi के पास अभी यहाँ पर टाइम की लग्जरी नहीं है, हमें जल्दी काम करना पड़ेगा। Building vibrant villages and developing infrastructure on the border are important and convey politically that the government is seized of the urgency of the situation, की सिचुएशन की अर्जेंसी बहुत ज़्यादा है एंड जल्द से जल्द हमें यहाँ पर डेवलपमेंट करना पड़ेगा। But by themselves they may not be sufficient. They have to be a part of a broader defense strategy with an all of government approach, जो कि अभी तक तो एविडेंट नहीं है। नेक्स्ट है बैटल फॉर अगरतला। तो त्रिपुरा में यहाँ पर जो वोटर टर्नआउट है ये बहुत ज़्यादा रहा है। ऑथर ने कहा है कि ये बहुत ज़्यादा रीअश्योरिंग है। इसका मतलब ये है कि जो वहाँ के लोग हैं वो इन्वेस्टेड है डेमोक्रेसी में। तो त्रिपुरा ने भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंसर्जेंसी देखी है, लेकिन हाई वोटर टर्नआउट इसका मतलब ये है कि लोग यहाँ पर डेमोक्रेसी में इन्वेस्टेड है एंड वो चेंज चाहते हैं, लेकिन चेंज वो पॉलिटिकल चेंज चाहते हैं एंड इसके लिए वोट ही एक प्रेफर्ड इंस्ट्रूमेंट है। One, it indicates that the electorate is invested in democracy and the vote is their preferred instrument for political change. This trust is significant क्योंकि यहाँ पर त्रिपुरा की हिस्ट्री रही है इंसर्जेंसी की। Two, the large turnout comes in the backdrop of complaints by the opposition parties. Opposition parties ये क्लेम कर रही थी कि बीजेपी यहाँ पर डरा धमका रही है। तो अगर ये बात सच है या नहीं भी सच है, तो अगर सच है उसका मतलब भी ये है कि लोग यहाँ पर नहीं डर रहे हैं, आज लोग उसके बाद भी यहाँ पर वोट देने आए हैं, जो कि काफ़ी रीअश्योरिंग है। नेक्स्ट है एम्पावरिंग द एमपी। तो यहाँ पर ऑथर ने ये कहा है कि हमारे पास पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज के लेवल पर डेटा नहीं है। तो पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज के लेवल पर डेटा नहीं है, जिसकी वजह से जो यहाँ पर एमपीज हैं उनको ये बात की क्लैरिटी नहीं होती है कि उनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है। तो उनके पास इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, उनके पास डेटा होनी चाहिए, तभी वो यहाँ पर एक्ट कर सकते हैं। India's parliamentary constituencies serve a dual role as geographical and administrative policy units headed by democratically elected members of parliament. For MPs to effectively engage with their constituents, it is imperative कि उनको पता तो होना चाहिए ना कि जिस कम्युनिटी है, जो वहाँ पर वो कम्युनिटी रह रही है, उसके लिए सबसे बड़ा इशू क्या है। Unfortunately at present timely and readily available data on critical issues related to population health and socio economic wellbeing ये आपको पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी के लेवल पर नहीं मिलेगा। डिस्ट्रिक्ट लेवल पर मिलेगा, लेकिन डिस्ट्रिक्ट लेवल एंड जो पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है ये अलाइंड नहीं होती है। तो पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी के लेवल पर भी यहाँ पर डेटा होना चाहिए। With the launch of the National Data Sharing and Accessibility Policy in 2012, the Government of India made a concerted effort to make a variety of data related to population health and well-being from current GOI schemes.
Increasing the availability of district level data or data that allows aggregation at the district level does not help the cause of the parliamentary constituency having the same data, जो कि मैंने आपको रीजन बताया कि डिस्ट्रिक्ट बाउंड्रीज हमेशा अलाइंड नहीं होती हैं पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज के साथ। This is because the 750 plus district boundaries of India do not correspond or are aligned in a straightforward manner with the 543 parliamentary constituencies of India. तो यहाँ पर पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी के लेवल पर डेटा होना चाहिए। Timely and accessible data at the PC level can transform the work of MPs by bringing to light the most critical issues and at risk populations in need of targeted interventions. Next है what the BBC doesn't get. तो आपने यहाँ पर न्यूज़पेपर्स में पढ़ा होगा, फॉर एग्जांपल वॉशिंगटन पोस्ट यहाँ पर बात कर रहा है कि फ्रीडम ऑफ प्रेस नहीं है इंडिया में, तो बीबीसी के ऊपर यहाँ पर आईटी सर्वे हो रहा है, तो बहुत सारे न्यूज़पेपर्स यहाँ पर बात कर रहे हैं कि इंडिया में फ्रीडम ऑफ प्रेस नहीं है। तो फ्रीडम ऑफ प्रेस के साथ साथ ज़रूरी ये भी है कि मीडिया को रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए। तो आप सिर्फ यहाँ पर फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर, फ्रीडम ऑफ प्रेस के नाम पर कुछ भी तो नहीं कर सकते हो ना। The survey by the Indian tax authorities of the BBC's entities in India has triggered a wave of predictable responses within the journalistic community. और ये कहा जा रहा है कि इंडिया में फ्रीडम ऑफ प्रेस नहीं है, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में आप इंडिया की रैंकिंग देख सकते हो। The BBC tax woes in India are the outcome of persistent non-compliance and BBC को काफ़ी नोटिस भी दिए गए थे। तो ये इशू हमने डिस्कस किया था, ट्रांसफर प्राइसिंग का इशू था। Indian democracy is not a petri dish for the global media कि आप यहाँ पर एक्सपेरिमेंट करो और जो बाउंड्री है ना जर्नलिस्टिक प्रिविलेज की, आप इसको बहुत ज़्यादा स्ट्रेच कर रहे हो और इसको आप स्ट्रेच नहीं कर सकते at the expense of this country's territorial integrity and the integrity of its institutions. Journalistic freedoms do not exist in vacuum and आपको भी यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी and media outlets must take responsibility for their conduct both editorially and commercially. Global media activism that seeks to destabilize Indian democracy ये इम्यूनिटी क्लेम नहीं कर सकता है from scrutiny by the Indian state under the pretext of freedom of speech. Next है NATO nations pledge 48 tanks for Kyiv in military supply pump और ये यहाँ पर बहुत तेज़ी में वेपन्स बनाएंगे क्योंकि यूक्रेन को बहुत ज़्यादा वेपन्स की ज़रूरत पड़ रही है। NATO countries are ramping up production of artillery munitions as Ukraine is burning through shells much faster than the West can make them. और बाकी यहाँ पर जर्मनी ने बोला है कि हम यहाँ पर लेपर्ड टैंक देंगे, यूएसए ने यहाँ पर टैंक्स देने की बात की है। Norway donate 7.4 billion dollar as part of 5 year aid package. China imposes sanctions on two US firms for selling arms to Taiwan. तो ये दो यूएस फर्म्स यहाँ पर ताइवान को आर्म्स बेच रहे थे, तो चाइना ने उनके ऊपर सैंक्शंस लगा दिए हैं क्योंकि चाइना का ये कहना है कि ताइवान हमारा पार्ट है। The United States does not sell weapons to China, लेकिन US is bound by the 1979 Taiwan Relations Act to provide Taiwan with means कि ताइवान खुद को डिफेंड कर सके। तो ये एक्ट है जिस एक्ट के तहत यहाँ पर जो यूएसए है, यूएसए यहाँ पर ताइवान को वेपन्स प्रोवाइड करता है कि ताइवान यहाँ पर खुद को डिफेंड कर सके। And its weapon sales always attract China's anger. और इसीलिए यहाँ पर चाइना ने क्या किया है, चाइना ने यहाँ पर दो जो फर्म्स हैं उनके ऊपर सैंक्शंस लगा दिए हैं कि चाइना इनके साथ डील नहीं करेगा, चाइना इनको एक्सपोर्ट नहीं करेगा, चाइना इनसे इंपोर्ट नहीं करेगा।
S and P puts Adani Transmission E S G evaluation under review. तो ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ई एस जी इंपॉर्टेंट है। ई एस जी क्या होता है? Environmental social and governance. तो बेसिकली यहाँ पर जो कंपनी के ऑपरेशंस हैं, क्या ये बेटर गवर्नेंस को फॉलो करते हैं, क्या ये एथिकल प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हैं, क्या ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली हैं, क्या ये सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, तो इसको ही बोलते हैं E S G, environment social and governance evaluation. Government plans fact check body sounds out social media companies. तो सोशल मीडिया फर्म्स को ये कहा गया कि आप अपने इनपुट सबमिट करो इन नेक्स्ट फ्यू डेज कि कैसे यहाँ पर नेटवर्क बनाया जाए with trusted fact checkers. Network can't flag misinformation जो कि गवर्नमेंट से रिलेटेड होगी, सेंटर से रिलेटेड यहाँ पर जो भी मिस इन्फॉर्मेशन होगी इसको यहाँ पर फ्लैग करेगा PIB. That power has been given to PIB under draft IT rules. अगर यहाँ पर किसी न्यूज़ को फेक फ्लैग किया जाता है बाई पीआईबी तो इसको यहाँ पर रिमूव किया जाएगा फ्रॉम अदर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स। तो news flagged as fake by PIB can be removed from online platforms. तो बेसिकली गवर्नमेंट यहाँ पर प्लान करिए कि हम एक नेटवर्क बनाएंगे फैक्ट चेकर्स का फॉर ऑनलाइन कंटेंट, एंड इसके लिए गवर्नमेंट ने यहाँ पर सोशल मीडिया जाइंट्स को कहा कि आप अपने इनपुट्स को सबमिट करो। बाकी यहाँ पर गवर्नमेंट से रिलेटेड जो भी फेक न्यूज़ को फ्लैग करना होगा ये काम यहाँ पर पीआईबी करेगी। आज के न्यूज़पेपर में इतना ही था। अगर आपको इंडियन एक्सप्रेस का हाईलाइटेड पोर्शन चाहिए plus static part related to every topic तो आप इसको बाय कर सकते हो। ये आपको कॉस्ट करेगा हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ। इसके लिए आपको क्या प्रोसीजर फॉलो करने की जरूरत है, तो सबसे पहले आपको अपने टेलीग्राम अकाउंट का एक यूजर नेम बनाना है। Then you have to change your privacy settings. For that आपको सेटिंग्स में जाना है, then privacy and security, then groups and channels, who can add me to the group chats, वहाँ पर आपको एवरीबडी चूज करना है। You can pay via UPI to the mentioned UPI ID and then you have to send payment proof along with your Telegram user ID to the mentioned email ID. Second program revision series है जिसमें लास्ट 1.5 ईयर्स के current affairs कवर किए जा रहे हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो आप मेल कर सकते हो इस पर्टिकुलर मेल आईडी पर। तो फर्स्ट पेज पर हमने डिस्कस किया था रायसीना डायलॉग। रायसीना डायलॉग क्या है? ये है थिंक टैंक इवेंट जिसको कि ऑर्गेनाइज किया जाता है by Observer Research Foundation in partnership with the Ministry of External Affairs. Next news ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थी ट्रांसप्लांटेशन के रूल्स को लेकर। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा कौशल सम्मान ये क्या है, तो जो ट्रेडिशनल क्राफ्ट्समैन है उनको यहाँ पर स्किल डेवलपमेंट के साथ साथ इकोनॉमिक असिस्टेंस दी जा रही है। इंडिया को इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन हब बनाना चाहती है सरकार। फिर हमने डिस्कस किया कि फॉडर इन्फ्लेशन ज़्यादा है, मिल्क के प्राइसेस यहाँ पर ज़्यादा है, मिल्क में हमें इन्फ्लेशन देखने को मिल रहा है। ड्रग डिलीवरी के लिए यूज़ किया जा सकता है ड्रोन्स का। बारह चीता साउथ अफ्रीका से आएंगे। बोमा के बारे में हमने डिस्कस किया। करंट अकाउंट डेफिसिट क्या होता है? करंट अकाउंट डेफिसिट तब होता है जो गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू है जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं ये अगर ज़्यादा होती है, अगर हम कंपेयर करें वैल्यू ऑफ द प्रोडक्ट्स जो कि हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो करंट अकाउंट डेफिसिट होता है। करंट अकाउंट अगर सरप्लस होता है तो इसका क्या बेनिफिट होता है, तो आपके यहाँ पर फॉरेक्स रिजर्व्स इंक्रीज होते हैं, आपकी जो करेंसी ये यहाँ पर अप्रिशिएट होती है, आपकी करेंसी यहाँ पर स्ट्रॉन्ग दिखती है। One year of war in Ukraine ये हमने यहाँ पर डिस्कस किया। फिर उसके बाद हमने जो बैकग्राउंड था श्रीलंका में सिविल वॉर का वो हमने यहाँ पर डिस्कस किया। आई ऑन चाइना, तो इंडिया यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है, वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम।
जिसमें 4800 करोड़ का आउटले किया गया है। फिर चाइना भी इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड कर रहा है, जिसकी वजह से चाइना भी अपने ट्रूप्स को बहुत जल्दी मोबिलाइज कर सके, तो इंडिया भी यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड कर रहा है। लेकिन इन सब के साथ डिफेंस स्ट्रेटजी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बैटल फॉर अगरतला, तो त्रिपुरा में यहाँ पर हाई वोटर टर्नआउट रहा है। इसका मतलब ये है कि जो त्रिपुरा के लोग हैं ये डेमोक्रेसी में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टेड हो रखे हैं एंड वोट को ये प्रेफर्ड इंस्ट्रूमेंट मानते हैं पॉलिटिकल चेंज के लिए, क्योंकि त्रिपुरा में भी यहाँ पर हिस्ट्री रही है इंसर्जेंसी की। एम्पावरिंग द एमपी, तो एमपी को आप तभी एम्पावर कर सकते हो जब आप उसको डेटा प्रोवाइड करोगे पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी के लेवल पर। तो अभी तक हमारे पास पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी के लेवल पर डेटा नहीं है, तो ये प्रोवाइड करने की ज़रूरत है, तभी यहाँ पर क्रिटिकल इश्यूज को देखा जा सकता है। What the BBC doesn't get, तो ऑथर ने बेसिकली ये कहा है कि freedom of speech, freedom of press के नाम पर आप यहाँ पर कुछ भी नहीं कर सकते हो, आपको भी यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की ज़रूरत है। Next, NATO nations pledge 48 tanks for Kyiv in military supply pump. फिर यहाँ पर चाइना ने क्या किया, चाइना ने यहाँ पर यूएस की दो फर्म्स के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए हैं, क्योंकि इन दोनों फर्म्स ने यहाँ पर ताइवान को आर्म सेल किए थे। ईएसजी के बारे में हमने यहाँ पर डिस्कस किया एंड गवर्नमेंट यहाँ पर प्लान करी कि एक फैक्ट चेक बॉडी बनाई जाएगी, लेकिन ये फैक्ट चेक बॉडी यहाँ पर गवर्नमेंट से रिलेटेड जो भी यहाँ पर फैक्ट चेक होगा वो नहीं करेगी, ये काम यहाँ पर पीआईबी करेगी। तो आई होप आपको सब कुछ क्लियर हो गया हो। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप टेलीग्राम ग्रुप पर पोस्ट कर सकते हो। If you like the video then please like, share and subscribe. Thank you and have a nice day.